कॉफी ने हमेशा जुबान जलाई है इस बार सबसे ज़ादा जले हैं हार्दिक पंडिया और केल राहूल दोनों के दोनों कॉफी विद करण के शोपे गए हुए थे वहाँ करण जोहर के साथ बातों के दोरान हार्दिक पंडिया ने महिलाओं को लेकर कुछ बकवास बाते कहती थी बाते इतनी बकवास थी कि उन्हें दोहराया नहीं जाए तो बहतर होगा इस पूरे मसले पर मचे हो हल्ले के बाद अब हुआ ये है कि केल राहुल और हार्दिक पंडिया को सस्पेंड गर दिया गया है कब तक जब तक उन पर इंक्वाइरी न शुरू हो जाए और इंक्वाइरी का नतीजा न आ जाए Committee of Administrators यानी COA ने खिलाडियों को एक नया Show Cause Notice जारी किया और इसके बाद ऐसा माना जा रहा है कि ये दोनों ही खिलाडी न तो Australia के खिलाफ एक भी मैच खेल पाएंगे और Australia टोर के बाद जो New Zealand का टोर होने वाला है उसमें जो Limited Overs के मैचेज हैं या तो वो सारे के सारे मिस करेंगे या फिर शुरुवात के कुछ मैचेज इन दोनों खिलाडियों को मिस करने पड़ेंगे इन दोनों ही खिलाडियों को यानि केल राहूल और हर्दिक पंड्या को जो शो कॉस नोटिस भीजी गई वो हाथ लगी ESPN क्रिक इन्फो के क्रिक इन्फो ने बताया कि उस शो कॉस नोटिस में लिखा हुआ है कि इन डिसिप्लिन और मिस कॉंड़क्ट के चलते बी सी सी आई के समविधान के नियम 41 के अंतरगत आप दोनों खिलाडियों के खिलाफ जाँ शुरू हो गई है इसके बाद Committee of Administrators ने BCCI की लीगल टीम के सलाह मानी लीगल टीम ने सलाह क्या दी थी? लीगल टीम ने ये कहा था कि दोनों खिलाडियों को तुरन सस्पेंट कर दिया जाए आपको याद दिला दू कि पिछले साल अक्टूबर में जब राहुल जोहरी पर मीटू कैम्पेइन के तहत आरोप लगे थे तो भी यही प्रोसीजर अपनाया गया था उस वक्त भी लीगल टीम ने यही कहा था लीगल टीम की सलाह के साथ डाइना एडल जी की भी सहमती थी डाइना फॉर्मर इंडियन विमिन कैप्टन है और सीओ ए की मेंबर है उन्हें बीसी सीए के एक्टिंग सेक्रेटरी अमिताब चौधरी का भी साथ मिला क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरे हम आप तक लाते रहेंगे अगर ये विडियो आपको फेस्बुक पे दिखाई दे रहा है तो हमारे पेज को लाइक कीजिए ये विडियो अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए हमारा एप डाउनलोड कीजिए कर दो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए